Hey, hello friends, I'm Chanchal and today we discuss business opportunity और Identification of Business_opportunity. सबसे पहले अपॉर्चुनिटी सबसे इम्पोर्टेंट पार्ट प्ले करता है जब भी हम एक सक्सेसफुल Business की बात करते हैं। अपॉर्चुनिटी हर एक सक्सेसफुल Business की की मानी जाती है, चाबी मानी जाती है। हमें हमेशा मार्केट के ऊपर व्यू रखना पड़ता है अगर हमें Business_opportunity को ग्रैब करना होता है। तो एग्जैक्टली Business_opportunity है क्या, या फिर अपॉर्चुनिटी क्या है? Opportunity is a set of circumstances that make a that give a chance so that we can create a favourable circumstances, favourable conditions. मतलब कोई भी चीज़ करने के लिए एक सेट ऑफ सर्कमस्टांसेस जिसके कारण हमें एक फेवरेबल टाइम मिलता है, फेवरेबल हमारे लिए फेवरेबल होता है। ठीक है, finding Business_opportunity and acting on it. Acting मतलब उसके ऊपर काम करना। हमें क्या करना है, सबसे पहले फाइंड करना है Business_opportunity को, ढूंढना है Business_opportunity को कि मार्केट में किस तरीके की अपॉर्चुनिटी अवेलेबल है। उसके अकॉर्डिंग हमें अपने गोल सेट करने हैं एक Business को और उसके ऊपर एक्ट करना है जो हमारे कॉम्पिटिटर से हमें डिफ्रेंशिएट बनाता है। ठीक है, डिफ्रेंशिएट फ्रॉम कॉम्पिटिटर। तो हमें जानना, यहाँ पे हम क्या बोल रहे हैं कि हमें अपने गोल्स का पता होना चाहिए। तो किस अकॉर्डिंगली हम सेट करते हैं, इकोनॉमिक ट्रेंड के अकॉर्डिंग, मार्केट ट्रेंड के अकॉर्डिंग, गवर्नमेंट की कोई रूल्स रेगुलेशन आए हैं। चलो मैं एक लाइव एग्जांपल आपको देती हूँ। अभी लॉकडाउन के कारण, अभी रिसेंटली लॉकडाउन हो रखा है, उसके कारण क्या हो रहा है, जितने भी ऑनलाइन प्लेटफॉर्म है उनके लिए एक अपॉर्चुनिटी क्रिएट हुई है। वो उस अपॉर्चुनिटी को ग्रैब करके अपने Business को काफ़ी अच्छा बढ़ा सकते हैं। इसका और आपको अच्छे से बताती हूँ। अगर हम देखें कि टिकटॉक की वीडियोस बहुत ज़्यादा आने लगी हैं, तो उसने अपॉर्चुनिटी के अकॉर्डिंग लोगों ने यूज़ करना, कंज्यूम करना ज़्यादा शुरू कर दिया है, क्योंकि घर में बैठे बैठे सब बोर हो रहे हैं। तो टिकटॉक भी उसी तरीके से इस अपॉर्चुनिटी को देखते हुए अपने Business में लोगों को एम्प्लॉय कर रहा है, वर्क एट होम करवा रहा है, लोगों की शिफ्ट को इंक्रीज कर रहा है कि ज़्यादा से ज़्यादा लोग ज़्यादा बेटर हम लोगों को प्रोवाइड कर सके। ठीक है, तो स्टेप्स क्या क्या है? स्टेप्स सबसे पहले आइडिया जनरेशन। सबसे पहला हमारा क्या होगा, कोई ना कोई आइडिया जनरेट होगा। Then हम उस आइडिया को अपॉर्चुनिटी में कन्वर्ट करेंगे, ट्रांसफॉर्म करेंगे। Then opportunity assessment, last one is opportunity selection. Idea generation के ऊपर मैं ऑलरेडी वीडियो बना चुकी हूँ फुल फ्लैश, तो उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। लेकिन आइडिया जनरेशन की एक शॉर्ट वर्जन में मैं थोड़ा सा बताऊँ यहाँ पे इस पर्टिकुलर प्लेटफॉर्म, इस पर्टिकुलर वीडियो में। आइडिया जनरेशन मतलब कोई एक नया आइडिया लेके आना।
आपके पास बहुत सारा, आप अगर अभी बैठे हैं, अगर आपको पता हो हमारा माइंड 24 आवर्स वर्किंग में रहता है, तो हम नए आइडियाज़ को जनरेट करते रहते हैं टाइम टू टाइम। तो वही है कि सोर्सेज क्या क्या है आइडिया जनरेशन के, कहाँ कहाँ से आइडिया आ सकता है, कस्टमर से आ सकता है, एग्जिस्टिंग प्रोडक्ट में, हमारे एक प्रोडक्ट में कोई छोटी सी कमी है उससे हमें आइडिया आ सकता है कि इसको कैसे इम्प्रूव करने हैं, या फिर इसके रिप्लेस में हम ये चीज़ भी यूज़ कर सकते हैं। गवर्नमेंट ने कोई न्यू स्कीम निकाली है उससे आ सकता है, रिसर्च एंड डेवलपमेंट से आ सकता है। आइडिया जनरेशन के मेथड हमारे बेसिकली तीन बताए गए हैं, focus group, brainstorming, problem inventory analysis. ठीक है, आइडिया जनरेशन में और क्या-क्या होता है? आइडिया जनरेशन में हमें इंटरनली, मतलब कस्टमर ने हमें रिव्यू दिया, उससे आइडिया जनरेट हो गया। अभी एक छोटा सा एग्जांपल लेते हैं। हमारी जो कैप है, अगर आपने टूथपेस्ट की कैप देखी होगी वो थोड़ी बड़ी होती है, चाहे हमारा जो शैशे है वो थोड़ा छोटा भी हो, लेकिन कैप हमेशा बड़ी होती है ताकि ज़्यादा अमाउंट में निकले। ये आइडिया हमारे एक पर्टिकुलर पर्सन ने दिया था जो बहुत लो लेवल पे, जो शायद एक बहुत छोटे लेवल पे वर्क करता है, एक एम्प्लॉय के फॉर्म में वर्क करता है, उसने इसे आइडिया को जनरेट किया था। कोलगेट ने अपनी एक कॉन्फ्रेंस में ये चीज़ को बताया था। ठीक है, तो आइडिया कहीं से भी जनरेट हो सकता है, कोई भी पर्सन हमें अपना आइडिया दे सकता है, चाहे वो हमारे खुद के कंपनी के एम्प्लॉयज़ ही क्यों ना हो। इसके बारे में आइडिया जनरेशन पे वीडियो है, मैं लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी। Now transform of idea into opportunity, idea को अपॉर्चुनिटी में बदलना। ठीक है, आइडिया हमारे पास है ऑलरेडी, हमने आइडिया जनरेट कर लिया है, अब उसको अपॉर्चुनिटी में कन्वर्ट करना कैसे? इसके बेसिकली फाइव एलिमेंट्स हैं। सबसे पहला है स्ट्रेटेजिक फिट। स्ट्रेटेजिक फिट मतलब कि degree to which an organisation matching its resources and capabilities within organisation, sorry opportunity. मतलब अपॉर्चुनिटी हमें मिली है, क्या हमारा जो आइडिया है वो अपॉर्चुनिटी को मैच कर रहा है? क्या वो हमारे पास इतने रिसोर्सेज हैं कि हम उस अपॉर्चुनिटी को ग्रैब कर सकें? वो होता है हमारा स्ट्रेटेजिक फिट। क्या हमारे पास इतनी कैपेबिलिटीज़ हैं? Second one is business plan. हम क्या करते हैं, एक फॉर्मेट तैयार करते हैं कि हमें क्या-क्या चीज़ें चाहिए, कैसे कैसे चाहिए, किस किस तरीके की चीज़ें चाहिए। ठीक है, उसमें हम हर एक चीज़ को मेंशन करते हैं। एक पर्टिकुलर रिसर्च पेपर, अगर आपने देखा होगा, मैंने Business Plan के ऊपर वीडियो डाली हुई है, उसका लिंक भी मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी, आप चेक कर लीजिएगा। बट ये होता क्या है, एक फॉर्मेट रिटर्न डॉक्यूमेंट होता है जिसके अंदर हर एक चीज़ को हम मेंशन करते हैं। अब वो हर एक चीज़ जो हम मेंशन करते हैं वो क्या-क्या होती है, जैसे कि हमारा स्वॉट एनालिसिस हो गया, वो भी हम इसके अंदर लिखते हैं, रिपोर्ट प्रेजेंटेशन, समरी लिखते हैं, डिस्क्रिप्शन लिखते हैं कंपनी के बारे में, मार्केट के बारे में, मार्केट एनालिसिस, इंडस्ट्री एनालिसिस, ये सब हम अपने Business Plan के अंदर लिखते हैं।
Next one is team. Team सबसे इम्पोर्टेंट होती है। हर एक इंडिविजुअल के पास हर एक तरीके की नॉलेज नहीं होती, तो इसीलिए एक टीम क्रिएट की जाती है। Next one is leadership. Leadership मतलब जो लीड करे गोल की साइड, टुवर्ड्स गोल, ठीक है, वो ग्रुप ऑफ पर्सन्स। अब लीडर की बात जब हम कर रहे हैं तो जब हमने टीम बनाई, दस बंदों की टीम बनाई, आठ दस बंदों की, तो उसको हेड करने के लिए, उसको डायरेक्शन देने के लिए हमें लीडर की ज़रूरत होगी, ठीक है, तो वो हमारी लीडरशिप में आ जाएगा। लास्ट वन हमारे रिसोर्सेज। हमें एक्चुअली में एक प्रोडक्ट ही तो प्रोड्यूस करना है या फिर एक सर्विस ही तो प्रोड्यूस करनी है, तो क्या हमारे पास इनफ रिसोर्सेज हैं, मेन रिसोर्सेज हैं, मेन सोर्सेज हैं जिसके थ्रू हम प्रोड्यूस कर सकते हैं या फिर यूटिलिटी कर सकते हैं उस चीज़ की। क्या हमारे पास इतने रिसोर्सेज हैं, क्या हमारे पास इतना मटेरियल अवेलेबल है, या फिर हम कोई पर्टिकुलर आइडिया है हमारे माइंड में उसके ऊपर इन्वेस्टमेंट हो गई हमारे टेन लाख की, क्या हमारे पास इतना अमाउंट अवेलेबल है, ये चीज़ आती है। नेक्स्ट क्या है, असेसमेंट। असेसमेंट मतलब कि अब तक तो हमने क्या किया, सारा वर्क पेपर बेस पे किया, अब हम असेस कर रहे हैं। असेसमेंट में क्या किया, सबसे पहले हमने स्क्रीनिंग किया अपने Business आइडिया को। Business आइडिया क्या इतना कैपेबल है, इसमें बेसिकली आती है हमारी फिजिबिलिटी एनालिसिस, जितना भी रहता है, फिजिबल है हमारा आइडिया या नहीं है, तो स्क्रीनिंग करें हम अपने आइडिया को, जो हमने आइडिया सोचा है, हमने देख लिया हमारे पास रिसोर्सेज भी है, मार्केट में अपॉर्चुनिटी भी है। अब आइडिया को देखा जाए कि हमारा आइडिया उस चीज़ में फिट होता है नहीं है। सबसे पहले आइडेंटिफाई कोर कॉम्पिटेंसी, मतलब नॉलेज कितनी है हमारे पास रेदर देन किसे कॉम्पिटिटर से, क्या हम कंपटीशन को बीट कर सकते हैं, वो चीज़ हम किस में देखते हैं, हमारी कोर कॉम्पिटेंसी क्या है जो हमें सब लोगों से यूनिक बनाती है, वो चीज़ आइडेंटिफाई करना। Developed concept test, concept test हमें डेवलप करना है, हमें ये देखना है कि कस्टमर के इंटरेस्ट एरिया क्या है, कस्टमर क्या चाहते हैं, ठीक है, क्या वो हमारे प्रोडक्ट को परचेज करेंगे नहीं करेंगे। तो इसके लिए हम क्या कर सकते हैं, मार्केट रिसर्च और इंडस्ट्री रिसर्च, मतलब सर्वे कंडक्ट करवाना। सर्वे कंडक्ट करवाएँगे तो उससे हमें क्या नॉलेज मिलेगी, हमारी मार्केट साइज कितनी है, इंडस्ट्री कितनी बड़ी है, लोगों को कितनी नॉलेज है उस प्रोडक्ट के बारे में और उस इंडस्ट्री के बारे में, उस चीज़ के बारे में, ठीक है, ये सब चीज़ें हमें पता चलेगी। हमारी, हमें ये पता चलेगी हमारी करंट नॉलेज कितनी है उस पर्टिकुलर इंडस्ट्री में। नेक्स्ट वन आता है हमारा कंडक्ट ऑर्गेनाइजेशनल फिजिबिलिटी एनालिसिस। अब हम क्या करेंगे, एक फिजिबिलिटी एनालिसिस करेंगे, फिजिबल है या नहीं है हमारा ऑर्गेनाइजेशन, ठीक है। Next one is स्वॉट। स्वॉट हमारे लिए सबसे इंपॉर्टेंट है, स्वॉट के ऊपर ऑलरेडी वीडियो भी है। Strength, weakness, opportunity and threat, क्या पर्टिकुलर स्ट्रेंथ है हमारी कंपनी की, क्या वीकनेस है, क्या अपॉर्चुनिटी है और क्या थ्रेट्स क्या क्रिएट होते हैं, वो सब चीज़ें हम बेसिकली रिटर्न डाउन करते हैं उस आइडिया के रिगार्डिंग।
Now come to the opportunity selection, मतलब आप सिलेक्ट कर लेना कि हमें, हमारे पास डिफरेंट डिफरेंट आइडियाज़ है, आइडियाज़ में से हमने दो को सॉर्ट आउट किया, उसमें से अब देखना कि अपॉर्चुनिटी कैसी आ रही है, अगर उसे मैच हो रहा है हमने उसको सिलेक्ट कर लिया, दैट इज़ अपॉर्चुनिटी सिलेक्शन। अगर हम इसकी बेसिक गाइडलाइंस को देखें तो इसमें सिर्फ यही है कि हमें प्रॉपर नॉलेज होनी चाहिए और हम इजीली कंपैरिजन कर सकें, यही हमारे बेसिकली गाइडलाइंस है। अगर हम इश्यूज़ की बात करें, इश्यूज़ इंपॉर्टेंट पार्ट प्ले करते हैं। टेक्नोलॉजी कंपेटिब-, कंफर्टेबिलिटी, मतलब हमें टेक्नोलॉजी इजीली मिल रही है नहीं मिल रही है, क्या हमें प्रॉब्लम हो रही है टेक्नोलॉजी को गैदर करने में। Degree of difficulty of market position, मतलब मार्केट पोजीशन में हमें कितनी डिफ़िकल्टी फेस करनी पड़ रही है, क्या डिग्री है डिफ़िकल्टी की, रिस्क कितना है। अगर हम उस पर्टिकुलर प्रोजेक्ट को कंटिन्यू करेंगे, उस प्रोजेक्ट में इन्वेस्टमेंट करेंगे तो उसके अंदर हमारा प्रॉफिट कितना आएगा, रिस्क कितना है। अगर रिस्क ज़्यादा है प्रॉफिट कम है तो हम उसको छोड़ देंगे, हम नहीं करेंगे। अगर प्रॉफिट बहुत ज़्यादा है रिस्क कम है तो हम उसको कंटिन्यू करेंगे, उसको सिलेक्ट कर लेंगे। नाउ गवर्नमेंट डिपेंडेंस, गवर्नमेंट के ऊपर कितना डिपेंड है हमारा पर्टिकुलर प्रोजेक्ट और सक्सेस रेट कितनी है, success as well as risk, हम ये दोनों चीज़ को भी कैलकुलेट करेंगे। तो ये मेन हमारे इश्यूज आते हैं, इन चीज़ों को हमें फोकस में रखना पड़ता है जब भी हम कोई अपॉर्चुनिटी को सिलेक्ट करते हैं। That's all about my today's video. I hope आपको पसंद आए। जितने भी लिंक्स मैंने बोला मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगी, तो वो भी आप चेक कर लीजिएगा। Thank you, bye bye. As well as मैंने इंटरप्रेन्योरशिप की पूरी Playlist बना रखी है, वो Playlist का लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी।